Hello everyone, welcome back to our second part of pen tool. हमारे लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने pen tool का एक बेसिक मेथड देखा था जिसके थ्रू हम स्ट्रेट लाइंस को ट्रेस कर रहे थे। लेकिन आज हम लोग एक एडवांस बिहेवियर देखेंगे pen tool का। हम लोग यहाँ से pen tool सेलेक्ट कर लेते हैं और आप लोगों को याद होगा जब इस इमेज को हम लोगों ने ट्रेस किया था तो हम लोगों ने एक पॉइंट यहाँ पर ड्रॉ किया था और दूसरा पॉइंट यहाँ पर हम लोगों ने डिफ़ाइन किया था। और जैसे ही मैंने यहाँ पर सेकंड पॉइंट डिफ़ाइन किया था, मेरे पास एक स्ट्रेट लाइन बन गई थी, एग्जैक्टली ऐसे। लेकिन ये एक स्ट्रेट लाइन है, ये एक लीनियर लाइन है। अगर मुझे एक कर्व चाहिए थी यहाँ पर तो ये अप्रोच मैं यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकता। अगर हम लोगों को एक कर्व चाहिए तो pen tool की एक एडवांस फॉर्म है, हमें उसे यूज़ करना पड़ता है। मैं सिंपली क्या करता हूँ, लेफ़्ट बटन प्रेस करता हूँ और उसको रिलीज़ करने से पहले मैंने अपने कर्सर को ड्रैग किया। अब जैसे ही मैं इसको ड्रैग कर रहा हूँ, आप लोग देख रहे हैं कि मेरे पास यहाँ पर एक लाइन यहाँ पर शो होने लग गई है, ठीक है। राइट साइड पे भी उसके एक एरो है और लेफ़्ट साइड के ऊपर भी एक एरो है। अब इस लाइन को हम लोग कहते हैं हैंडल। आपका हैंडल दो हिस्सों के अंदर यहाँ पर डिफाइन होता है। एक उसका होता है राइट पार्ट और दूसरा है लेफ़्ट पार्ट। जो राइट पार्ट है, जो राइट लाइन आपको नज़र आ रही है, ये लाइन आपकी फ्यूचर लाइन के ऊपर अप्लाई हो रही होती है, यानी कि जो आपने अभी इन फ्यूचर एक लाइन अप्लाई करनी है, वो लाइन इस पार्ट के ऊपर अप्लाई होती है। और जो दूसरी लाइन है जो बिल्कुल ऑपोजिट आपको नज़र आ रही है लेफ़्ट साइड पर, ये आपकी प्रीवियस लाइन के ऊपर अप्लाई हो रही होती है। इसको भी हम प्रैक्टिकल करके देखते हैं, तब आप लोगों को ये चीज़ ज़्यादा क्लियर होगी। लेकिन यहाँ पर जैसे ही मैं अपने कर्सर को रिलीज़ करता हूँ, आप देखें कि मेरे पास आ, एक स्ट्रेट लाइन आम तौर पर आ रही थी, ठीक है। लेकिन अब अगर मैं अपने कर्सर को मूव कर रहा हूँ तो आप लोग देख रहे हैं कि मेरे पास एक कर्व यहाँ पर आने लग गई है और उसका एंडिंग पॉइंट वही है जहाँ पर मेरा pen tool का कर्सर आपको नज़र आ रहा है अभी, ठीक। अब यहाँ पर अगर मैं दोबारा लेफ़्ट बटन प्रेस करके एक्सपेंड करता हूँ उसे, तो आप लोगों को मैंने जैसे बताया था कि वो पॉइंट जहाँ पर आपका pen tool का कर्सर नज़र आ रहा है वो आपकी फ्यूचर लाइन के ऊपर अप्लाई होगा, जो अभी आपने अभी अप्लाई करनी है, और जो उसके ऑपोजिट लाइन है वो आपकी प्रीवियस लाइन के ऊपर अप्लाई हो रही होगी। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं कि ये हमारी एक्चुअल लाइन है, ठीक है। लेकिन जैसे ही इसको मैं ड्रैग कर रहा हूँ, अब जो आपको चेंजेस नज़र आ रहे हैं लाइन के ऊपर, वो उस ऑपोजिट हैंडल बार की वजह से आपको नज़र आ रहा है। ये देखें, जैसे ही मैंने इसको यहाँ पे चेंज किया, मेरे पास जो कर्व थी वो और ज़्यादा एक्सपेंड हो गई है यहाँ पर।
और इसी तरह ये वाली लाइन, क्योंकि यहाँ पर मेरा pen tool का कर्सर आप लोगों को नज़र आ रहा था, तो ये मैंने आप लोगों को बताया था कि हमारी आज जो नेक्स्ट लाइन है उसके ऊपर इसकी कर्व अप्लाई होगी, तो ये एग्जैक्टली वैसे ही यहाँ पर अप्लाई हो रहा है। हम लोग यहाँ पर एक और इमेज इंपोर्ट करते हैं। और सबसे पहला काम हम राइट क्लिक करते हैं और इसको लॉक कर लेते हैं। यहाँ से मैंने pen tool सेलेक्ट किया। अब आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि मेरे पास स्ट्रेट लाइन भी है और साथ ही साथ कुछ कर्व्स भी हैं यहाँ पर। तो अगर मैं पहला वाला तरीका अप्लाई करूँगा यहाँ पर तो वो सही तरह यहाँ पर अप्लाई नहीं होगा। जैसे अगर मैं यहाँ पर एक लाइन ड्रा करता हूँ, एक लाइन यहाँ पर ड्रा कर ली, एक लाइन यहाँ ड्रा कर ली, और जब इस तरह मैं एक लाइन ड्रा कर रहा हूँ तो आप लोग ये देख रहे हैं कि ये वाली लाइन तो चाहे मेरे पास ठीक आ जाए, लेकिन यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हमारे पास एरिया एक्स्ट्रा आ रहा है और ये स्ट्रेट लाइन्स है, यहाँ पर कर्व्स नहीं है। तो सिंपली इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, मैं यहाँ से एक पॉइंट सेलेक्ट कर लेता हूँ और पॉइंट को सिलेक्ट करने के बाद मैं अपने कर्सर को ड्रैग करता हूँ। अब यहाँ पर जब मैं इसको रिलीज़ करूँगा, आप लोग देख रहे हैं कि मेरे पास एक कर्व के अंदर लाइन आ गई है, एक स्ट्रेट लाइन नहीं आई बल्कि एक कर्व के अंदर लाइन है। इसको मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ और नेक्स्ट जब मैं यहाँ पर अप्लाई करूँगा, अब आप लोग देख रहे हैं कि फिर मेरे पास काफ़ी ज़्यादा एरिया यहाँ पर आ रहा है। इसको हम अगेन इस तरह ठीक कर सकते हैं कि अगर मैं इसकी इंटेंसिटी ज़्यादा करूँ और फिर इसको जैसे ही मैं मूव करूँगा तो आप लोग देख रहे हैं कि लाइन चेंज होती जा रही है। अब जितनी ज़्यादा इंटेंसिटी होगी, आपके हैंडल बार की लेंथ जितनी ज़्यादा होगी उतनी ज़्यादा इंटेंसिटी आपकी लाइन के अंदर ऐड हो रही होगी। अगर आप चाहते हैं कि थोड़े लेवल के ऊपर, थोड़े पॉइंट्स के ऊपर आपके चेंजेस अप्लाई हों, तो आप लोगों ने हैंडल बार की लेंथ कम रखनी है। अगर आप चाहते हैं कि ज़्यादा चीज़ें अप्लाई हों, यहाँ पर चेंजेस ज़्यादा अप्लाई हों, तो इसकी इंटेंसिटी आपको ज़्यादा रखनी है। हम इसको नॉर्मल यहाँ पर रख देते हैं। अब क्योंकि यहाँ पर मुझे स्ट्रेट लाइंस चाहिए तो यहाँ पर मैं इसको अपने कर्सर को ड्रैग नहीं करूँगा, सिंपली यहाँ पर लेफ़्ट बटन अप्लाई करूँगा तो एक स्ट्रेट लाइन मेरे पास आ जाएगी।
अब यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो हम लोगों के पास आगे अगेन कर्व आ रही है। यहाँ पर हम लोगों ने एक पॉइंट सेलेक्ट कर लिया और जैसे ही मैं यहाँ पर आता हूँ, अब मुझे अगेन यहाँ पर कर्व चाहिए, तो उसके लिए मैं लेफ़्ट बटन प्रेस करके रखूँगा और हैंडल बार को एक्सटेंड करूँगा। और अब आप लोग देख रहे हैं कि मेरे पास इस सारे एरिया के अंदर एक कर्व अप्लाई होने लग गई है। अब हमारा जो फर्स्ट पॉइंट था उसके साथ हमने अपने लास्ट पॉइंट को मिला दिया। अब देखा जाए तो ये सिलेक्शन हमारी कंप्लीट हो गई है, लेकिन अभी भी कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जहाँ पर एक्स्ट्रा एरिया हमारे पास आ रहा है। मैंने आप लोगों को बताया था कि ये लाजमी नहीं है कि जब आप पहली दफ़ा एक कर्व अप्लाई करेंगे तो वो हंड्रेड परसेंट अप्लाई हो जाएगी। अब ये जो कुछ एरिया एक्स्ट्रा यहाँ पर आ रहा है, इसको अगर हम लोगों ने ठीक करना है तो बजाय इसके कि हम इस लाइन को ख़त्म करें, चेंज करें, हम लोग सिंपली यहाँ पर कंट्रोल का बटन प्रेस करते हैं और आप लोग देख रहे हैं कि हमारा कर्सर यहाँ पर चेंज हो गया। और जैसे ही मैं इसको लाइन के ऊपर लेके जाता हूँ, ठीक है, तो यहाँ से मैं उस एक ख़ास पॉइंट को सिलेक्ट कर सकता हूँ। अब मैंने यहाँ पर कंट्रोल का बटन प्रेस करके रखा हुआ है और लेफ़्ट बटन माउस का मैं प्रेस करता हूँ। अब इसको जब मैं ड्रैग करूँगा तो ये लाइन थोड़ी और यहाँ से अंदर हो गई है। यहाँ से अगर मैं कुछ और ज़्यादा एक्स्ट्रा स्पेस ख़त्म करना चाह रहा हूँ तो सिंपली मुझे कंट्रोल का बटन प्रेस करना है और इस लाइन के ऊपर जैसे ही मैं आऊँगा लेफ़्ट बटन प्रेस करूँगा और ये देखें जैसे ही अगर मैं इसको राइट की तरफ या लेफ़्ट की तरफ ड्रैग कर रहा हूँ वो पूरी की पूरी लाइन हमारे पास चेंज होती जा रही है। इसका मतलब ये हुआ कि हमें शुरू से काम करने की ज़रूरत नहीं है, हम एक ख़ास लाइन को भी चेंज कर सकते हैं, उसके, उसकी जो कर्व है उसको थोड़ा स्मूथ कर सकते हैं या उसको लीनियर लेके आ सकते हैं।
अब ये एक सिलेक्शन तो हमारी यहाँ से बन गई है। यहाँ से मैं जाता हूँ पिक tool में और इसको मैं यहाँ से यहाँ पर ड्रैग कर लेता हूँ। अब आप देख सकते हैं कि ये एग्जैक्टली हमारे पास इसी तरह की कर्व यहाँ पर भी आ गई हैं। और अगर इसमें हम कलर फिल कर दें तो ये आपका वही logo जो कि एक पिक्चर के अंदर बना हुआ था, आपने उसको ट्रेस किया और इस दफ़ा हम लोगों ने एक कर्व के साथ एक logo ट्रेस किया। Thank you for watching this video and stay tuned for the next.